नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। दोस्तों, चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों आपको पता है कि आंगनबाड़ी से जुड़ी जो कोई भी अपडेट्स होती हैं वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वो भी विद प्रूफ के साथ। आंगनबाड़ी बहनों के जो धरना स्थल होता है, जो इनके द्वारा हड़तालें की जाती है, उनसे संबंधित खबरें, मानदेय बढ़ोतरी और उनके पेंशन पदोन्नति और इसके अलावा जो इनके रिटायरमेंट की उम्र है उससे जुड़ी जो कोई भी अपडेट्स होती हैं वो सबसे पहले आपको दी जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, आंगनबाड़ी बहनों आज हो चुकी हैं 14-अगस्त-2020। आज की जो आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट है आज की अलग अलग राज्यों की, उनकी अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली है कि धरना स्थल से सीधी खबर में मिली है कि उनकी जो मांगे हैं वो हो चुकी हैं पूरी, हड़तालें हुई हैं खत्म, बहनों को मिला आश्वासन मिलेगा अब अठारह हज़ार रुपये वेतन, साथ ही पेंशन प्लस पदोन्नति और सरकारी कर्मचारी भी घोषित है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही अच्छी बनने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप के अंदर जरूर देखते रहेगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड जान लेते हैं आज की सबसे पहली अपडेट की। और सबसे पहली खबर यहाँ पर आप देख सकते हो कि दिल्ली को कोरोना से जिताने वाली आशा वर्करों की हालत खराब, तीन हज़ार रुपये सैलरी प्रदर्शन किया तो हो गई एफआईआर दर्ज। जी हाँ दोस्तों, अपडेट निकल कर आ रही है दिल्ली से हैं। 12 अगस्त 2020 की ये अपडेट लगाई गई है कि एक आशा वर्कर ने बताया कि हम फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जिन्हें कम भुगतान किया जा रहा है, हम जरूरी सुरक्षा उपकरणों से बिना काम करने को मजबूर हैं और हमने सरकार तक पहुंचने की कोशिश की, मगर जब इससे भी काम नहीं बना तो जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करने का फैसला लिया ताकि सरकार हमारी आवाज़ सुन सके। दोस्तों यहाँ पर आप देखो, दिल्ली पुलिस ने कुछ आशा वर्करों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की और आरोप है कि उन्होंने 9 अगस्त को जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन के दौरान अनलॉक दिशा निर्देशों का उल्लंघन किया और बताया गया कि सांसद मार्ग पुलिस स्टेशन में आपदा प्रबंधन अधिनियम और महामारी अधिनियम की संबंधित धाराओं के तहत वर्करों के खिलाफ केस दर्ज भी किया गया है। नई दिल्ली के डीसीपी डॉक्टर इस सिंघल ने बताया कि रविवार को सौ सौ से अधिक आशा वर्कर प्रदर्शन के लिए जंतर मंतर पर इकट्ठा हुई और इस दौरान बहुत सी आशा वर्कर ने मास्क नहीं पहना था और सामाजिक दूरी का भी पालन नहीं किया गया है। इस वजह से कोरोना बीमारी फैलती है और जो भी नियमों का पालन नहीं करेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएंगी और राजनीतिक और धार्मिक रूप से लोगों के इकट्ठा होने की अनुमति भी नहीं है। और प्रदर्शन में शामिल होने वाली भारतीय व्यापार संघों के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की गई है। दरअसल राष्ट्रीय राजधानी में कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सबसे आगे रही हैं आशा कार्यकर्ता 21 जुलाई के बाद हड़ताल पर हैं और उनकी मांग है कि प्रतिमाह दस हज़ार रुपये वेतन और पीपीटी किट भी दिया जाना चाहिए। और ऐसा ही एक आशा वर्कर ने बताया कि हम फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जिन्हें कम भुगतान किया जा रहा है, हम जरूरी सुरक्षा उपकरणों के बिना काम करने को मजबूर हैं, हमने सरकार तक पहुंचने की कोशिश की मगर जब इससे भी काम नहीं बना तो जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करने का फैसला लिया ताकि सरकार हमारी आवाज़ सुन सके। और दिल्ली आशा वर्कर संस्था की महासचिव उषा ठाकरे ने बताया कि रविवार को सौ आशा वर्करों ने जंतर मंतर पर स्पष्ट एजेंडे के साथ प्रदर्शन किया और अभी तक 150 आशा वर्करों को कोरोना की पुष्टि हो चुकी है और हम कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन वर्कर हैं जो पीपीटी किट, मास्क, दस्ताने, सैनिटाइजर और बेहतर मानदेय जैसी बुनियादी मांगे कर रहे हैं और दिल्ली में 100 से भी ज़्यादा अधिक डिस्पेंसरी की आशा वर्कर हड़ताल पर जा रही हैं। और अगली जो अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तों, यहाँ पर आप दोस्तों 11 अगस्त 2020 की अपडेट है कि आंगनबाड़ी कर्मचारी का अनशन समाप्त। जी हाँ दोस्तों, वीडियो के थंबनेल में था कि बहनों को मिलेगा अठारह हजार रुपये वेतन, बहनों की हड़तालें हुई हैं समाप्त, उनकी मांगे हो चुकी हैं पूरी। जी हाँ दोस्तों, अपडेट निकल कर आ रही है राजस्थान के कोटा जिले से हैं कि राजस्थान आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की ओर से कर्मचारियों के विभिन्न मांगों को लेकर सोमवार को शुरू हुई भूख हड़ताल व धरना मंगलवार को समाप्त हो गया है। जिला कलेक्टर ने कर्मचारियों की मांगों को पूरा करने का आश्वासन देकर हड़ताल संपन्न करवाई और कर्मचारियों की साठ वर्ष पूर्ण करने वाले कार्यकर्ता एवं सहायिका को दोबारा नियुक्ति देने, बकाया मानदेय का भुगतान करने, आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया देने समेत अन्य मांगे भी की थी। जिला कलेक्टर ने कर्मचारियों व समस्या के निराकरण का आश्वासन देते हुए हड़ताल पर बैठी प्रदेश अध्यक्ष शाहिदा खान का अनशन तुड़वाया और संघ की पदाधिकारी संतोष शर्मा, रमा शर्मा और जरीना समेत अन्य अधिकारी इस मौके पर उपस्थित भी रहे हैं। इन मांगों को लेकर भूख हड़ताल की गई है। दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि शाहिदा ने बताया कि साठ वर्ष पूरी करने वाली कार्यकर्ता व सहायिका को दोबारा नियुक्ति देने, कार्यकर्ता सहायिका एवं आशा सहयोगिनी का मानदेय एक वर्ष से बकाया मानदेय का भुगतान करने, आंगनबाड़ी केंद्रों का पूरा किराया दिलवाने, शहर के विज्ञान नगर स्टेशन एवं छावनी क्षेत्र के कार्मिकों का बकाया वेतन भुगतान करने, बीमारी व अन्य कारणों से कोरोना ड्यूटी नहीं करने पर जिन कार्मिकों का मानदेय काटा गया उन्हें काटे गए समस्त मानदेय का भुगतान करने की मांग की गई है। और अगली अपडेट निकल कर आ रही है हरियाणा के भिवानी से है दोस्तों, बहुत ही जरूरी अपडेट। आशा वर्कर्स ने दूसरे दिन भी सीएमओ कार्यालय के बाहर दिया है धरना। जी हाँ दोस्तों, अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो friends, Amar Ujala online news paper है उसी के माध्यम से अपडेट लगाई गई है। आशा वर्कर यूनियन राज्य कमेटी के आह्वान पर आशा वर्कर ने सीएमओ कार्यालय के सामने दूसरे दिन भी धरना दिया और लंबित मांगों के समाधान के लिए सरकार व जिला प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और धरने में बहल सीएससी की आशा वर्कर शामिल हुई, जो कि अध्यक्षता हुकम कौर ने की और मंच संचालन सुमन बहाल ने किया है। सीटू जिला प्रधान राम मेहर सिंह व यूनियन जिला सचिव सुशीला दिराना ने कहा है कि आशा वर्कर अपनी जान जोखिम में डालकर कोरोना योद्धा के रूप में कार्य कर रही हैं। आशा वर्कर्स कंटेनमेंट जोन में भी बिना सुरक्षा उपकरण उपकरण के अपनी ड्यूटी बखूबी निभा रही हैं। और अगली जो अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तों, यहाँ पर आप देखो मांग हेल्थ आशा वर्कर का दर्जा देने की मांग पर आशा वर्कर्स ने दिया है धरना। जी हाँ दोस्तों, अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो कि हेल्थ वर्कर्स का दर्जा देने समेत विभिन्न मांगों को लेकर दूसरे दिन भी सीएमओ कार्यालय के बाहर आशा वर्कर्स यूनियन का धरना जारी रहा और सरकार के खिलाफ आशा वर्कर ने खूब नारेबाजी भी की है। जल्द से जल्द मांगों को पूरा कराने की मांग की है और बुधवार को आशा वर्कर्स का धरना जारी रहेगा। आशा वर्कर्स यूनियन हिसार की प्रधान सीमा के नेतृत्व में आशा वर्कर्स ने दूसरे दिन भी धरना दिया है। और इन आंगनबाड़ी आशा वर्करों के द्वारा जो उनकी मांगे रखी गई वो आपको मैं बता देता हूँ। एनएचएम को पूरी तरह से स्थायी किया जाए, कोविड नाइन्टीन में काम करे आशा वर्कर को जोखिम भत्ते के तौर पर चार हजार रुपये प्रति महीने के हिसाब से दिए जाए। कोविड नाइन्टीन के लिए दिए जा रहे एक हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि का पचास प्रतिशत दिया जाए और आशा वर्कर्स को सामुदायिक स्वास्थ्य कर्मचारी घोषित किया जाए और महंगाई भत्ते के साथ जोड़ा जाए, हेल्थ वर्कर्स का दर्जा भी दिया जाना चाहिए। और अगली अपडेट निकल कर आ रही है गिरिडीह से गेल के सी एस आर फंड से बदलेगी आंगनबाड़ी केंद्रों की तस्वीर। गेल इंडिया लिमिटेड के सी एस आर मद से जिले के उनचालीस आंगनबाड़ी केंद्रों की तस्वीर बदलने वाली है और जिले के प्रत्येक प्रखंड में तीन तीन आंगनबाड़ी केंद्रों को मॉडल केंद्र के रूप में परिवर्तन किया जाएगा और पूरे जिले में कुल उनचालीस आंगनबाड़ी केंद्रों का इसके लिए चयन किया गया है। इसकी प्रशासनिक स्वीकृति उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने दे दी है। उपायुक्त की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि गेल इंडिया के सी एच आर मदद के तहत कुल एक करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। इसका पचास फीसदी यानी कि पचास लाख रुपए उपलब्ध करवाए जाएंगे। और अगली जो अपडेट निकल कर आ रही है विरोध, दोस्तों पठानकोट से अपडेट है कि भत्ता न मिलने पर बढ़ती कोरोना महामारी के बीच आशा वर्करों ने घर घर सर्वे करने का किया गया ऐलान है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही जरूरी अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोरोना के केस बढ़ने के साथ ही आशा वर्करों और फैसिलिटेटरों ने डोर टू डोर सर्वे करने के काम का भी बॉयकॉट करने का ऐलान कर दिया है। मंगलवार को ASHA workers and facilitators union की ओर से जिला प्रधान रंजनी की अध्यक्षता में कोरोना महामारी के दौरान डोर टू डोर सर्वे का भत्ता जारी नहीं होने पर रोष जताया गया है और सिविल सर्जन डॉक्टर भूपेंद्र सिंह को मांग पत्र सौंपकर सर्वे का बॉयकॉट करने का ऐलान भी किया गया है। और नेक्स्ट जो अपडेट देख सकते हो आपकी हाईकोर्ट ने कोविड नाइन्टीन सरकारी आदेश लॉकडाउन में गैर हाजिर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को हटाने पर रोक। कोविड नाइन्टीन के चलते लॉकडाउन के दौरान आवाजाही की अनुमति नहीं मिलने के कारण कार्यस्थल पर गैर हाजिर रही प्रार्थी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को पद से हटाने पर रोक लगाते हुए काम करने और रहने देने का निर्देश दिया गया और यही मामले प्रमुख पंचायती राज सचिव और महिला व विकास विभाग के निदेशक सहित अन्य से जवाब देने के लिए भी कहा गया है। और अगली जो अपडेट दिख तो आप दोस्तों मधुबनी से है कि नेक काम जिले के तीन हज़ार नौ सौ पचपन आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए सत्तावन हज़ार सात सौ बारह पैकेट सुधा दूध और आवंटित हुए बच्चों को बांटे जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, साथ ही चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करेगा। जी हाँ दोस्तों, अंत में मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for watching my video.